नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस ghatna chakra के सीरीज में। साथियों, अभी बिहार एसआई का जो यह ghatna chakra 2023 का आप देख रहे हैं, इसमें आपका 2008 से लगभग साथियों 2021 तक के जितने भी आपका एग्जाम हुए हैं, सारे एग्जाम का प्रश्न पत्र के साथ तथ्यों के साथ इसमें एक्सप्लेन किया गया है। इसको आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो साथियों, आज हम पहला आपका यह क्लास होगा। अगर आप सबका इस क्लास के बाद फीडबैक अच्छा रहा, कमेंट रहा, तो इस क्लास को हम रेगुलर करेंगे और आपका पूरा इसमें साथियों सब कुछ करवाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको रिक्वेस्ट करते हैं साथियों कि आप लोग क्लास को पूरा ज़रूर देखिएगा और अच्छा लगे तो कमेंट कर कर बताइएगा, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको Telegram channel पर मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग पहला प्रश्न को। प्रश्न पहला है, आपके सामने देख सकते हैं, कह रहा है ग्रेफाइट में कार्बन के परमाणु एक दूसरे से निम्नलिखित बंधनों में से किसके द्वारा जुड़े होते हैं। साथियों, इसका सही आंसर ऑप्शन सी सहयोजित हो जाएगा, संयोजी बंधन हो जाएगा। चलिए जानते हैं इस तथ्य के बारे में। तो ध्यान दीजिएगा, ग्रेफाइट में कार्बन के परमाणु एक दूसरे से एसपी स्क्वायर कक्षा में संयोजित बंधन कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा समतलीय सतहों के रूप में जुड़े होते हैं और ग्रेफाइट में प्रत्येक कार्बन परमाणु अन्य तीन निकटतम कार्बन परमाणु से सहयोजित बंधन द्वारा जुड़ा होता है। इसलिए याद रखेंगे कि ग्रेफाइट में ग्रेफीन बंधन बल को व्यापक रूप से वैन डेर वाल्स बलों का क्या कहते हैं, तो उदाहरण के रूप में जाना जाता है। तो इसको आप लोग याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। देखिए, ये सभी जो क्वेश्चन हम करवा रहे हैं ये आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है साथियों, जो कि पूछा गया है, ठीक है। और आने वाले समय में 100% इससे आपका क्वेश्चन लड़ सकता है, इसलिए क्लास को पूरा आप लोग जरूर देखिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक ohm equal to one volt dash रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। इसका सही आंसर आपका एक एम्पियर हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा कि ओम जो है वह किसी चालक के विद्युत प्रतिरोध का मात्रक है और किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच एक वोल्ट का विभवांतर जो होता है उनमें प्रवाहित जो धारा होती है वह एक एम्पियर होती है। इसलिए इस चीज़ को याद रखेंगे। और फॉर्मूला यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ओम बराबर वन वोल्ट बटा वन एम्पियर है, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यदि 250 मीटर लंबी एक ट्रेन एक खंभे को 12 सेकंड में पार करती है तो ट्रेन की गति क्या होगी? इंपॉर्टेंट है। और यह जो प्रश्न है आपका, थोड़ा सा यह प्रश्न थ्योरी बेस्ड प्रश्न है, आपको बनाकर प्रैक्टिस करना होगा, लेकिन यहाँ या, याद रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा आपका 75 किलोमीटर घंटा प्रति घंटा की रफ्तार, ठीक है, याद रखिएगा इस बात। चलिए नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित मैंग्रोव स्थलों पर गौर करें। अब इसमें मैंग्रोव स्थल कौन है, मैंग्रोव स्थल कौन है, ध्यान दीजिएगा। तो आपका ऑप्शन क्या हो रहा है, ऑप्शन नंबर बी, ए और 1 और 2 हो रहा है, ठीक है, 1 और 2। तो इस प्रकार से समझते हैं और आगे हम लोग देखते हैं। तो आगे कह रहा है क्या, तथ्यों पे अगर बात की जाए, ध्यान देंगे कि देश की ज़्यादातर जो मैंग्रोव वनस्पति पूर्वी एवं पश्चिमी तटों के किनारे पाई जाती है। मैंग्रोव वनस जो वनस्पति है वह एक तरह से क्या है, तो जहां स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है, वहीं दूसरी ओर अगर बात की जाए तो तटीय क्षेत्रों को चक्रवात जैसी प्राकृतिक आपदाओं से सुरक्षा भी प्रदान कराती है। तो अब आप लोग समझ गए होंगे कि मैंग्रोव क्या होते हैं, ठीक है। चलिए बात की जाए आगे, तो ध्यान देंगे कि आगे यह कि साथियों यह जो मैंग्रोव का जो यह भीत भीतर कनिका जो है यह जो कि ओडिशा में पाया जाता है और पिचवारम जो कि तमिलनाडु में पाया जाता है। ये मैंग्रोव वन क्षेत्र का साथियों याद रखेंगे कि भारत भारत के पूर्वी तट पर है और जबकि कुंडापुर जो है वह कर्नाटक के भारत के पश्चिमी तट पर है। आप सबको पता होगा कि पूर्वी तट और पश्चिमी तट इस प्रकार से है, ठीक है। तो दो तटीय है भारत की, तो उस प्रकार से आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका कि इब्न बतूता जो था, इब्न बतूता यह इसके बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? इब्न बतूता कौन था आप लोग बताइएगा, यह कब भारत आया था और किसके साथ भारत आया था, ये आपको इतना बताना है होमवर्क में, ठीक है। चलिए साथियों इसको हम बता देते हैं। तो इब्न बतूता जो था यह मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आया था, याद रखिएगा। और किसके साथ भारत आया था यह आप सभी को बताना है। साथियों ध्यान देंगे कि इब्न जो इब्न बतूता जो है यह मोरक्को जो अफ्रीका का निवासी था और वो यह मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इसने रेहला में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल का वर्णन किया है, तो ये नाम याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। इसका क्या नाम है बुक का, तो रेहला। चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो कह रहा है जेलेपला दर्रा स्थित कहाँ है? जेलेपला दर्रा जो है यह आपका सिक्किम में है। कहाँ है? सिक्किम में है। जेलेपला एवं नाथुला सिक्किम में स्थित है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बात की जाए आगे, आगे कह रहा है एक दुकानदार को एक 44 कुर्सियों को बेचने पर 6 कुर्सी के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। इंपॉर्टेंट है, उसकी हानि का प्रतिशत कितना होगा? याद रखिएगा ऑप्शन में दिया गया है 2%, 4% और आपका है 5%, 8%। तो साथियों आपका ऑप्शन बी हो जाएगा 2%, 4% कितना है तो आपका 4% हो जाएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं यहाँ पे, तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे आपका इस प्रकार से है, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, इसको बनाकर आप लोगों को आंसर लाना होगा। ठीक है, चलिए बात की जाए आगे, तो ध्यान देंगे, कह रहा है मुरलेन राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मिजोरम। ठीक है, मुरलेन राष्ट्रीय पार्क भारत के मिजोरम राज्य में स्थित है और यह पार्क जो है यह भारत म्यांमार की सीमा पर के पास स्थित है, जो कि 100 वर्ग किलोमीटर में फैला है। और यह पार्क साथियों इसका स्थापना जो हुआ था यह 1991 में हुआ था, याद रखिएगा। चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो कह रहा है के के वेणुगोपाल निम्नलिखित में से किस महत्वपूर्ण पद पर हैं? के के वेणुगोपाल जो हैं यह याद रखेंगे अटार्नी जनरल है। अटार्नी जनरल क्या होते हैं तो याद रखिएगा साथियों, भारत सरकार के एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि वकील होते हैं, भारत सरकार के एक प्रकार से विधि कानूनी सलाहकार होते हैं। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए बात की जाए आगे, तो इनको ध्यान में रखिएगा कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 76 के अनुसार भारत का अटार्नी जनरल, जिसे महान्यायवादी कहा जाता है, भारत का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। और इसका जो यह भी याद रखेंगे कि 30 जून 2017 को के के वेणुगोपाल को 3 वर्ष के कार्यकाल के लिए भारत का इक्यानवा अटार्नी जनरल एजी का नियुक्त किया गया था। ठीक है, इसको याद रखिएगा। और उनका पहला जो कार्यकाल है वह कब था तो 30 जून 2020 को साथियों समाप्त हो गया था, परंतु केंद्र सरकार ने अटार्नी जनरल के रूप में उनके कार्यकाल को 1 वर्ष के लिए बढ़ा दिया। ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब यह भी याद रखिएगा कि जो यह अटार्नी जनरल होते हैं महान्यायवादी, इनका जो योग्यता होता है तो यह सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं उनके योग्य इनकी भी योग्यता होती है, इसको याद रखेंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गांधी इरविन समझौता किस वर्ष में हुआ था? याद रखिएगा यह आपका 1931 में हुआ था साथियों, याद रखेंगे। ठीक है, गांधी ने फरवरी 1931 में वायसराय लॉर्ड इरविन से भेंट की और उनकी बातचीत 15 दिनों तक चली, जिसके परिणाम स्वरूप 5 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ था। साथियों याद रखेंगे। आगे अगर समझा बात की जाए तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, एक सेकेंड साथियों, यहाँ ध्यान दीजिएगा, जिसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। और इस समझौता के तहत कांग्रेस को सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या करना पड़ा, तो स्थगित करना पड़ा था। इसको भी आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए अभिक्रिया को पूरा करें। साथियों नीचे दिए गए अभिक्रिया को पूरा करें बोल रहा है, इसका सही आंसर आपके समक्ष इस प्रकार से है, तो आप लोग इसको आंसर को ऑप्शन क्या है थ्री एच टू ओ, इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग अभिक्रिया को देखिएगा। ठीक है, यहाँ पे आपका पूरा फॉर्मूला दिया गया है, तो पूरा आप लोग एक जगह स्थापित कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हैशटैग पावर ऑफ एटीन का लॉन्च निम्न में से किस सोशल मीडिया साइट द्वारा किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ट्विटर। ठीक है, ट्विटर द्वारा किया गया और कब किया गया है, तो नवंबर 2018 में साथियों सोशल मीडिया साइट ट्विटर द्वारा हैशटैग पावर ऑफ एटी एटीन अभियान लॉन्च किया गया था। ठीक है, इसको याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट अगर बात की जाए तो कह रहा है global energy transition transition index 2019 में भारत का स्थान कौन सा था? याद रखेंगे इसका छिहत्तरवां स्थान था। ठीक है, अगर बात की जाए थोड़ा तथ्यों पे तो ध्यान दीजिएगा कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2019 में साथियों भारत का जो स्थान था वह आपका छिहत्तरवां स्थान था। और वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2020 में साथियों भारत का 115वां स्थान रहा है। ठीक है, तो यह भी याद रख, एक सौ पंद्रहवां देशों में साथियों चौहत्तरवां स्थान रहा है। सॉरी साथियों, ठीक है, 2020 की अगर बात की जाए तो कुल 115 देश थे जिसमें चौहत्तरवां स्थान था। जबकि साथियों याद रखना होगा कि स्वीडन का जो था वह प्रथम स्थान था। ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पानीपत का पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? याद रखिएगा यह काफ़ी ज़्यादा प्रश्न फेमस है और आप सबको शायद पता होगा कि अफगान एवं मराठाओं के बीच लड़ा गया था। ठीक है, याद रखेंगे पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई थी वह साथियों 14 जनवरी उन्नीस सत्रह सौ इकसठ को क्या हुआ था? तो सदा शिवराव और सदा शिवराव माओ के सेनापतित्व में मराठा सेना और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ था। ठीक है, अफगान सेना के बीच हुआ था साथियों, जिसमें मराठा बुरी तरह से क्या हुए थे तो पराजित हुए थे। ठीक है, यह अहमद शाह अब्दाली आप सबको पता होना चाहिए। यह अहमद शाह अब्दाली जब भारत आता है तो बहुत ही ज़्यादा भारत को बुरी तरह से लूटता है। ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लघु परिस्थिति लघु परिपथ के समय परिपथ में विद्युत धारा क्या होता है? तो साथियों क्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, परिवर्तन नहीं होती, काफ़ी हद तक कम हो जाती है, या फिर आपका लगातार बदलती है। इसका सही आंसर क्या होगा? तो साथियों ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्या कह रहा है कि बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। अब ध्यान देंगे तथ्यों पे तो साथियों आपको सही में अच्छी तरह से समझ में आएगा। कह रहा है लघु परिपथ शॉर्ट सर्किट के समय परिपथ में विद्युत धारा जो होता है यह बहुत अधिक क्या होती है, तो बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से किस वर्ष प्लूटो को उसकी, उसकी पूर्व में ग्रह की पद, पद स्थिति के पद स्थिति से पदावन किया गया था? याद रखिएगा इसका सही आंसर आपके समक्ष हो रहा है ऑप्शन नंबर बी 2006 में। अब बात की जाए तो यहाँ पे समझेंगे, प्लूटो को अगस्त 2006 में ग्रहों की श्रेणी से बाहर कर दिया गया था, ठीक है, आप सबको पता होगा इस बात के बारे में। साथियों आगे अगर बात की जाए तो याद रखेंगे कि यह जो निर्णय लिया गया था यह वर्ष 2006 में प्राय में हुई इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की महासभा में लिया गया था, ठीक है। चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तो ध्यान दीजिएगा, एक टेलीविज़न का अंकित मूल्य इसके क्रय मूल्य से 20% अधिक है, तो यदि अंकित मूल्य पर 10% का छूट दी गई हो तो साथियों बताना है कि लाभ प्रतिशत कितना होगा। साथियों इसका सही आंसर आपका 8% हो जाएगा। तो इस प्रकार से याद रखेंगे। मान लिया जाए कि टेलीविज़न का जो क्रय मूल्य है वह 100 रुपया है, तो अंकित मूल्य क्या होगा? तो साथियों यहाँ पे आपको इस प्रकार से निकालना होगा कि, तो साथियों यहाँ पे इस प्रकार से आप सबको निकालना होगा। देखिए ये सब जो प्रश्न है ये आपको अभ्यास से ही आ सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको एक्सप्लेन इसलिए नहीं कर रहे हैं ताकि ये जो प्रश्न है आपका ये आपको अभ्यास करना होगा। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आप बेहतर कर पाएंगे ऐसे, क्योंकि ये जो प्रश्न है आप खुद समझ रहे होंगे ये थ्यो-, थ्योरी बेस्ड प्रश्न है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो कहता है निम्नलिखित में से कौन सी एक यूएसए की अस्थायी अस्थायी पवन है? याद रखेंगे चिनुक जो है यह अस्थायी पवन है। बात की जाए तो यहाँ पे तथ्यों के माध्यम से समझिएगा। फोन व चिनुक, फोन व चिनुक ये दो जो है ये दोनों शुष्क पवन है जो पहाड़ों के निचले हिस्से पर क्या होती है, अनुभव होती है। और उत्तरी आल्प्स यूरोप की घाटियां में साथियों पवन पवन का संचालन होता है, जबकि चिनुक जो पवन है यह सर्दियों में रॉकी पर्वत की पूर्वी ढलानों पर अमेरिका और कनाडा अनुभव की जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग नाम याद रखेंगे।
नेक्स्ट को अगर बात की जाए तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि हरमट्टन शुष्क धूल भरी पवन है जो पश्चिमी सहारा क्षेत्र में उत्तरी पूर्व की ओर बढ़ती है और मिस्ट्रल ठंडी पवन है जो दक्षिण फ्रांस में उत्तर पश्चिम दिशा में उत्तरी भूमध्य सागरीय क्षेत्र में लियोस की खाड़ी की ओर बहती है। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ों को याद रखेंगे। चलिए बात की जाए आगे तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे नेक्स्ट है आपका, यहाँ ध्यान दीजिएगा। चलिए ध्यान देंगे साथियों, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा थर्मल पावर प्लांट Bihar में स्थित नहीं है? तो याद रखेंगे औरैया जो है साथियों यह आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे अगर बात की जाए तो कह रहा है एनटीपीसी का औरैया विद्युत संयंत्र जो है यह भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में औरैया जिला में के दिव्यापुर में स्थित है, इसको याद रखेगा। और यह एनटीपीसी के गैस आधारित बिजली संयंत्रों में से एक बिजली संयंत्र है, इसको याद रखेगा। साथ ही यह भी याद रखेगा कि अन्य तीन विकल्प जो कि Bihar राज्य से संबंधित थर्मल पावर प्लांट है, तो इसको याद रखेंगे। ठीक है, जो कि आप याद रखेंगे मुजफ्फरपुर, बरौनी और कहलगांव, यह तीनों आपका Bihar का हो जाएगा। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो कह रहा है निम्नलिखित में से कौन इसरो के अध्यक्ष थे जब चंद्रयान दो चंद्रयान टू लॉन्च किया गया था? ठीक है, तो साथियों याद रखेंगे जब चंद्रयान टू लॉन्च किया गया था तो उस समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे आपसे पूछा जा रहा है, तो याद रखेंगे के सिवन थे। ठीक है, के सिवन थे, याद रखेंगे। चंद्रयान दो जो है वह वास्तविक में चंद्रयान वन की ही अगली कड़ी थी साथियों, और चंद्रयान दो लॉन्च होने के समय सिवन जो हैं यह इसरो के अध्यक्ष थे, जो कि वर्तमान में भी यही अध्यक्ष हैं। चलिए बात की जाए आगे, ध्यान देंगे, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तित करती है? आपका इसका आंसर हो जाएगा ऊर्ध्व ऊर्ध्वपातन। ठीक है, ऊर्ध्वपातन हो जाएगा साथियों, याद रखेंगे। ऊर्ध्वपातन जो है यह प्रक्रिया ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तन करती है, तो याद रखिएगा इस चीज़ को। क्लास कैसा लग रहा है आप लोग जरूर कमेंट बताइएगा, ताकि अगला क्लास हम जल्दी ही आपके लिए लेकर आएँ। ठीक है साथियों, मेरा प्रयास है कि इस बार आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होना, चाहे इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े, जो आप लोग को पढ़ना है आप लोग कमेंट में बताइए, हम हंड्रेड परसेंट तुरंत आपको उस चीज़ को लेकर आ जाएंगे। चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, कह रहा है 2018 के राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो चलिए ध्यान दीजिएगा साथियों कि 21वें राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन था जो था यह गोल्ड कोस्ट कोस्ट क्वींसलैंड जो कि ऑस्ट्रेलिया में 4 से 15 अप्रैल 2018 के मध्य संपन्न हुआ था। और 22वें राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन 2022 में बर्मिंघम में इंग्लैंड में हुआ, हुआ था, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है साथियों, यह आपका 2019 का हम एनालिसिस करवा रहे हैं, इसको याद रखिएगा। ठीक है, 2019 का यह पेपर है, तो थोड़ा सा आप लोग कल हम 2021 का आपको करवाएंगे तो आप लोग समझ पाएंगे कि कैसा प्रश्न पूछा जा रहा था bihar daroga में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा तापीय ऊर्जा संयंत्रों के संदर्भ में सुमेलित है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन साथियों डी कवास गुजरात। ठीक है, चलिए बात की जाए अगर यहाँ पे तथ्यों पे तो ध्यान दीजिएगा साथियों, तापीय ऊर्जा संयंत्र और अवस्थिति तो आप लोग देख लेंगे कोरबा जो है छत्तीसगढ़ में है, रामगुंडम साथियों तेलंगाना, तेलंगाना में है, और तालचेर यह आपका ओडिशा में और कवास जो कि गुजरात में है। तो इस प्रकार से आप लोग नाम याद रखेंगे, आपको सम्मिलित करने हेतु दे दिया जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किसने इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र आरंभ किया। इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन साथियों बी महात्मा गांधी। ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पे कि महात्मा गांधी द्वारा इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र प्रकाशन दक्षिण अफ्रीका से किया गया था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जब दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी थे तो वहीं पे किया गया था और यह एक साप्ताहिक समाचार पत्र था। इसका प्रथम प्रकाशन जून 1903 में किया गया था। और याद रखेंगे कि मनसुख लाल नजर इसके प्रथम संपादक थे, यह भी आप लोग पूछा जा सकता है आपसे, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी गैस भूमंडलीय ऊष्मीयकरण का कारण नहीं है। तो याद रखेंगे ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा एस ओ टू। चलिए बात की जाए तथ्यों पे तो शायद आपको समझ में बेहतर ढंग से आएगा। कह रहा है भूमंडलीय ऊष्मीयकरण का अर्थ पृथ्वी के निकटस्थ सतह की वायु और महासागर के औसत तापमान में हो रही वृद्धि से है। औसत तापमान में वृद्धि का कारण प्राकृतिक एवं मानव निर्मित कारण दोनों होते हैं और भूमंडलीय उष्म के बढ़ने की निम्नलिखित जो प्रमुख कारण है गैस हैं वह आपका कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, जल वाष्प एवं नाइट्रोजन, ये सभी हो जाएंगे। चलिए बाद में अगर बात किया जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तो ध्यान दीजिएगा कि बिहार के पर्यटन स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। तो याद रखिएगा इसका सही आंसर हो जाएगा आपका वह हो जाएगा ऑप्शन डी, केवल 1 2 3 4, मतलब चारों साथियों आपका क्या है तो सही है। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग याद रखेगा। अब बात की जाए तथ्यों की तो यहाँ पे साथियों थोड़ा सा तथ्य नहीं दिया गया है तो आपको एक बार फिर से हम समझा देते हैं। कह रहा है बिहार के पर्यटन स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। तो याद रखिएगा ककोलत बिहार राज्य का एक प्रसिद्ध झरना है जो कि बिल्कुल सही है। भीम बांध बिहार में मुंगेर जिले के दक्षिण पश्चिम स्थित है, यह भी सही है। और बिहार का करवा कुंड भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित है, तो यह भी आपको सही हो गया। नेक्स्ट अगर बात की जाए कह रहा है बीरायत एक जैन मंदिर संग्रहालय है, जो कि ये सभी आपको याद रखना होगा, ये तीर्थ स्थल है बिहार के। ठीक है, चलिए सॉरी साथियों, पर्यटन स्थल है, क्षमा चाहेंगे, पर्यटन स्थल है। चलिए नेक्स्ट है अगर तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। चलिए कह रहा है भारतीय संविधान के अनुसार दल बदल के आधार पर निहरता का उल्लेख है, कहाँ है? तो याद रखेंगे यह आपका दसवीं अनुसूची में की गई है इसका उल्लेख। साथियों वर्ष उन्नीस सौ पचासी में बानवा संविधान संशोधन के माध्यम से देश में दल बदल विरोधी कानून पारित किया गया था। आपसे पूछा जाएगा दल विरोधी कानून जो है यह कब पारित किया गया था या फिर किस संविधान संशोधन में पारित किया गया था, तो याद रखेंगे उन्नीस सौ पचासी में किया गया था और बानवा संविधान संशोधन के माध्यम से किया गया था। साथ ही दसवीं अनुसूची जिसमें दल बदल विरोधी कानून शामिल है उसको भी संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। और इस कानून का मुख्य उद्देश्य है कि भारतीय राजनीति में दल बदल की जो प्रथा है उसको समाप्त करना। ठीक है, तो इसका उद्देश्य को भी आप लोग याद रखेंगे। इसरो द्वारा 2 अगस्त उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को Spain situational awareness control centre का शिलान्यास किया गया था। तो याद रखिएगा यह आपका बेंगलुरु में होगा। याद रखेंगे कि इसरो द्वारा 2 अगस्त 2019 को Spain situational awareness control centre, space situational awareness control centre का शिलान्यास आपका बेंगलुरु में किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा फूल का प्रजनन अंग नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी बाह्यदल। ठीक है, समझेंगे इसको। पुष्प के सबसे बाहरी चक्र को बाह्य दलपुंज कहा जाता है, जबकि साथियों याद रखेंगे वर्तिकाग्र, वर्तिका एवं याद रखें परागकोश प्रजनन अंग की श्रेणी में आते हैं। तो इस प्रकार से सारा चीज आप लोग याद रखिएगा। साथियों कह रहा है निमाड़ी एक नस्ल है। निमाड़ी क्या है? एक नस्ल है किसकी? तो गाय की। किसकी? गाय की है, याद रखिएगा। चलिए बात की जाए आगे, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी सीमित, साथियों कौन सी समिति चुनाव सुधारने से संबंधित है? तो क्या इसका सही आंसर हो जाएगा दिनेश गोस्वामी समिति जो है यह क्या है? तो चुनाव सुधारों से संबंधित है। अब बात की जाए तथ्यों की तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे भारत में चुनाव प्रणाली को आपको थोड़ा धुंधला दिख रहा होगा तो ये ध्यान रखेंगे कि जो हम बोल रहे हैं उस पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, आपको जब पीडीएफ मिलेगा तो साफ मिलेगा, ठीक मिलेगा। भारत में चुनाव प्रणाली को महत्व प्रदान करने हेतु इसमें सुधार हेतु साथियों समय समय पर कई समितियां का गठन किया गया है। और यह भी याद रखेंगे कि तारकुल समिति, दिनेश गोस्वामी समिति और इंद्रजीत गुप्ता समिति कुछ प्रमुख समितियां के उदाहरण है। शेष याद रखेंगे कि जीवी जीवी के राव समिति, अशोक मेहता समिति एवं एल एम सिंधिया समिति जो है यह क्या है, तो यह पंचायती राज से संबंधित है। ठीक है, तो इस प्रकार से सारा चीज़ आप लोग याद रखेगा। कह रहा है जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? आप सबको पता होगा कि यह पारसनाथ थे साथियों, और पारसनाथ का पहाड़ी भी है। पारसनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर माने जाते हैं। इनके पिता स्वसेन काशी के राजा थे। इनका जन्म काशी के वाराणसी में हुआ था, यह भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित पुस्तकों व उनके लेखकों के युग्म में कौन से सुमेलित हैं? याद रखेंगे इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी साथियों, एक से चार, चारों क्या है सही है। हिमालय ओडिशा जो कि इसके लेखक कौन है, तो M P Virendra Kumar. The Kargil victory इसके लेखक कौन है, तो battles from peak to peak colonel जो है कर्नल सी त्यागी इसके लेखक हैं। One life is not enough इसका लेखक कौन है, तो नटवर सिंह है। और ग्लोरियस, ग्लोरियस डाइस्पोरा इसके लेखक कौन है, तो याद रखेंगे प्राइड ऑफ इंडिया इसके लेखक जो हैं रजत कपूर हैं। तो साथियों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो पुस्तक है इन सभी पुस्तक और इसके लेखक को भी आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, तो इसी प्रकार से यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ हम आपको ऊपर में पढ़कर बता दिए हैं। तो चलिए आगे बात की जाए। कह रहा है राष्ट्रीय खेल दिवस के मौके पर खिलाड़ी को पुरस्कृत किया गया, निम्नलिखित में से किन को 2019 में अर्जुन पुरस्कार से नवाजा गया? साथियों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। साथियों याद रखेंगे रविंद्र जडेजा को, प्रमोद भगत को, स्वापाना वर्मन को और गौरव सिंह गिल को। ठीक है, देखिए यह सभी जो है 2019 का है, मतलब साथियों आपका 2019 का जो बिहार एसआई का जो पेपर हुआ था उसका हम एनालिसिस करवा रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। कल आपका 2021 का पेपर का एनालिसिस करवाएंगे अगर आप सबका फीडबैक अच्छा रहा तो। चलिए बात की जाए आगे, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि 50 लीटर के एक मिश्रण जिसे पानी के साथ 20% अल्कोहल है, 10 लीटर पानी मिलाया जाता है तो साथियों अल्कोहल की सांद्रता कितनी है? याद रखेंगे साथियों इसका ऑप्शन नंबर क्या होगा, तो यह आपका ऑप्शन बी होगा 16 पॉइंट। साथियों याद रखेंगे सोलह बट-, सोलह, यहाँ पे थोड़ा सा धुंधला आपको दिख रहा होगा साथियों, तो थोड़ा उसके लिए आप लोग कॉपरेट कीजिएगा। यहाँ पे देखिए कह रहा है साथियों सोलह दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा साथियों। ठीक है, तो इसको याद रखेंगे आप लोग।
चलिए बात की जाए साथियों आगे, तो आगे है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन लोकसभा के उपाध्यक्ष के संदर्भ में सही नहीं है। याद रखेंगे इसका सही होगा आपका ऑप्शन डी, जब उपाध्यक्ष लोकसभा के पीठासीन अधिकारी होते हैं तब वह प्रथम मत दे सकते हैं। इसका जो है यह क्या होगा आपका ऑप्शन डी सही होगा। संविधान के अनुच्छेद 100 सदनों में मतदान रिक्तियां के समय भूमि और ठीक है रिक्तियों के हुए सब, सभी सदनों के कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति से संबंधित जो होते हैं, इसके अनुसार प्रत्येक सदन में की बैठक में या सदनों की संयुक्त बैठक के सभी प्रश्नों का अनावरण अध्यक्ष को अथवा सभापति या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाले व्यक्ति को छोड़कर उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों से बहुमत किया जाएगा। सभापति या फिर अध्यक्ष जो है या फिर साथियों उस रूप में कार्य करने वाला व्यक्ति जो प्रथम मत नहीं देता देगा, किंतु मत बराबर होने की दशा में उसका निर्णायक जो होगा वह मत होगा और वह उसका प्रयोग करेगा। शेष विकल्प जो है यह आपका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से सन 1919 में कौन सी घटना की वजह से रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। तो याद रखिएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और काफ़ी फेमस प्रश्न है। आप सबको पता होगा कि 1919 में क्या हुआ था, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। ठीक है, आप सबको पता होगा साथियों 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है और इस घटना के बाद भारत के कई ऐसे राष्ट्रवादी व्यक्ति थे, भारत के कई ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे जिनको उपाधि दिए गए थे, जिनको साथियों कई प्रकार के उपाधियां दिए गए थे। इन सभी उपाधियों को वह लौटा दिए थे और वह कहे थे कि मुझे अंग्रेजों का उपाधि नहीं, अपने राष्ट्र का, अपने देशवासियों का प्रेम चाहिए, अपना उनका देशवासियों का साथ चाहिए। और इसी परिकल्पना में याद रखेंगे कि रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि को लौटा दी थी। ठीक है, चलिए बात की जाए नेक्स्ट, तो कहता है कि यहाँ पे सीबीएसई द्वारा विद्यार्थियों और अभिभावकों को सभी जानकारी के अब अवगत कराने हेतु किस ऐप की शुरुआत की गई। इसका सही आंसर होगा आपका शिक्षावाणी, ऑप्शन ए। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई द्वारा विद्यार्थियों और अभिभावकों को सभी जानकारी से अवगत कराने हेतु शिक्षावाणी ऐप की शुरुआत की गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसे 2018-19 के लिए फिक्की का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। इसका सही आंसर होगा आपका संदीप सोमानी। ठीक है, संदीप सोमानी इसका सही आंसर होगा। ध्यान देंगे H, H S I L जो है इसके उपाध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक संदीप सोमानी वर्ष 2018-19 में पिक्की के अध्यक्ष बने, जबकि 19-20 के लिए अपोलो हॉस्पिटल समूह के संयुक्त प्रबंधक निदेशक डॉक्टर संगीता रेड्डी को पिक्की की नई अध्यक्ष चुना गया है। ठीक है, तो हाल ही में यह हुआ है, याद रखेंगे। नेक्स्ट कह रहा है कि जागरोस पर्वत स्थित कहाँ है? तो ईरान में है। जागरोस पर्वत आपका ईरान में है, याद रखेंगे। वह कहाँ है? तो दक्षिण पश्चिम ईरान में है, इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट है कि राज्य विधायिका में धन विधेयक को केवल किसकी पूर्व सिफारिश पर प्रस्तुत किया जा सकता है? तो याद रखेंगे राज्य की बात की जा रही है, ना कि साथियों केंद्र की बात की जा रही है। तो राज्य में कौन करेंगे? तो आप सबको पता होगा राज्य के जो प्रमुख होते हैं, संवैधानिक प्रमुख, वह होते हैं राज्यपाल। ठीक है, तो राज्यपाल के स्वीकृति के बाद किया जाएगा। अब बात की जाए यहाँ तथ्यों की, तो समझिएगा आप लोग तथ्यों को। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि संविधान के अनुच्छेद 207, यहाँ पे आपको थोड़ा सा नहीं दिख रहा होगा तो हम आपको बता रहे हैं कि संविधान के 207 के अनुसार साथियों, संविधान के अनुच्छेद 207 के अनुसार धन विधेयक को क्या होगा, तो राज्य जो है यह धन विधेयक को राज्य के राज्यपाल की सौ, सु, क्या करेगा, तो स्वीकृति पाने के बिना ही स्थापित, स्थापित नहीं किया जा सकता है। ठीक है, उसका स्वीकृति अनिवार्य है। निम्नलिखित में से कौन से नृत्य नृत्य शैली केरल से संबंधित है? तो याद रखेंगे नहीं है कह रहा है, सॉरी थोड़ा सा आज तबीयत ठीक भी नहीं लग रहा है, लेकिन क्लास आपका इंपॉर्टेंट था तो लेना पड़ा। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य शैली केरल से संबंधित नहीं है? इसका सही होगा आपका भरतनाट्यम। ठीक है, यह कहाँ है? तो याद रखेंगे मोहिनीपट्टनम एवं साथियों कटियापट्टम केरल से संबंधित नृत्य हैं। और उदाहरण जो है, जबकि भरतनाट्यम जो है यह नृत्य कहाँ है? तो तमिलनाडु से संबंधित है। नेक्स्ट है कि आपका कि जी डी के पी सकल घरेलू ज्ञान उत्पाद शब्द के खोजकर्ता कौन है? तो याद रखेंगे आपका उम्बे, उम्बेटो सुलपासो। ठीक है, उम्बेटो सुलपासो जो है इसका यह खोजकर्ता है। अब बात की जाए तो यहाँ याद रखेंगे कि सकल घरेलू ज्ञान उत्पाद ग्रॉस डोमेस्टिक नॉलेज प्रोडक्ट जिसको जी डी के पी कहा जाता है, इसका दक्षिणी कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर थे, इसीलिए तो साथियों थोड़ा इनका नाम टफ है। ठीक है, अगर भारतीय होते तो नाम इजी होता, तो आप लोग नाम को ध्यान में रखिएगा, इनके द्वारा यह खोज किया गया था। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में से किसे मुगल बादशाह द्वारा बुरहान उल मुल्क की उपाधि प्रदान की गई? याद रखेंगे यह असद अस, क्या हो जाएगा तो अ, सआदत खां हो जाएगा। ठीक है, अवध के स्वतंत्र राज्य की जो था वह कब हुआ था? तो 1722 ईस्वी में स्थापना सआदत खां के द्वारा किया गया था। और इसके याद रखेंगे कि बुरहान उल मुल्क की उपाधि मुल्क बादशाह साथियों मुगल बादशाह मोहम्मद शाह द्वारा प्रदान किया गया था। ठीक है, चलिए बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, कह रहा है वा, वार्षिक वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? याद रखेंगे यह आपका हो जाएगा ऑप्शन सी विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। वैश्विक जो है यह क्या है? तो वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक जो है यह विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया जाता है। और वर्ष 2019 में साथियों जारी सूचकांक में सिंगापुर को पहला स्थान मिला था, जबकि अड़सठवां स्थान आपका किसे मिला था? तो प्रदान किया गया था, वह किसे किया गया था? भारत को किया गया था। चलिए बात की जाए नेक्स्ट, कह रहा है गांधी सोलर पार्क जो कि 50 किलोवाट क्षमता के बराबर है, इसका उद्घाटन कहाँ पर स्थित किया गया है? तो याद रखेंगे यह आपका न्यूयॉर्क हो जाएगा। ठीक है, चलिए 24 सितंबर 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका यात्रा के दौरान न्यूयॉर्क में स्थित संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में गांधी सौर पार्क और गांधी शांति उद्यान का उद्घाटन किया था। गांधी सौर पार्क जो है यह विद्युत क्षमता का 50 किलोवाट है और इस पार्क में एक सौ तिरपन सौर पैनल लगाए गए हैं, जिसमें प्रत्येक सौर पैनल संयुक्त राष्ट्र के एक सदस्य का प्रतीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। चलिए बात की जाए नेक्स्ट, तो कह रहा है कि विद्युत मोटर एक युक्ति है जो कि विद्युत ऊर्जा को मुख्य डैश ऊर्जा में परिवर्तित करती है, तो इसका यांत्रिक हो जाएगा सही आंसर। याद रखिएगा कि विद्युत मोटर एक युक्ति है जो कि विद्युत ऊर्जा को मुख्यतः यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है। बात की जाए नेक्स्ट, तो याद रखेंगे कि 2024 के ओलंपिक खेल में मेजबानी निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा किया जाएगा? इसका सही आंसर होगा आपका फ्रांस के द्वारा। ठीक है, तो फटाफट आप लोग समझते चले गया। वर्ष 2019 वर्ष 2024 की ओलंपिक खेल की जो मेजबानी होगी साथियों यह फ्रांस की पेरिस के द्वारा की जाएगी। और याद रखेंगे कि 2028 में ओलंपिक खेल की मेजबानी अमेरिका शहर लॉस एंजिल्स को मिली है, जबकि साथियों 2020 को टोक्यो में होने वाला बत्तीसवें ओलंपिक खेल जो कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण यह 2021 में आयोजित हो गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हीरे का निरपेक्ष अपवर्तन सूचकांक है वह क्या है? तो याद रखिएगा 2.42 होगा। ठीक है साथियों, हीरे का जो निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक है यह आपका 2.42 हो जाएगा। और कह रहा है कि किसी देश के भुगतान संतुलन में शामिल क्या है साथियों? तो आपका ऑप्शन डी ए और बी दोनों वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार और पूंजी प्रत्यावर्तित और भुगतान, यह दोनों क्या होगा? सही होगा। अब बात की जाए तथ्यों पे तो ध्यान देंगे यहाँ पे कह रहा है एक निश्चित सम समयावधि में किसी देश का वस्तुओं एवं सेवाओं का व्यापार तथा पूंजी प्राप्ति और भुगतान तथा ऋणों का जो परिस्थितियों के स्थानांतरण के साथियों लेखबंद विपणन भुगतान संतुलन कराता है। ठीक है, तो इस तरह से चीज़ों को याद रखेंगे। थोड़ा आपके क्लास के लिए हम क्षमा चाहते हैं, थोड़ा आपको पढ़ने में परेशानी होगा। ठीक है, तो आपको जब पीडीएफ मिलेगा आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, पीडीएफ वहाँ पे आपको 100% अच्छा मिलेगा साथियों। नेक्स्ट है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? याद रखेंगे इसका सही है आपका हो जाएगा गोदावरी। ठीक है, गोदावरी जो है यह प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, इसे दक्षिण गंगा की भी कहा जाता है। और याद रखेंगे यह पश्चिमी घाट स्थित नासिक के पास साथियों यह है और इसकी जो साथियों बंगाल की खाड़ी में यह जाके गिरती है। ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखेंगे। प्रथम याद रखेंगे, प्रथम लॉस लॉ लौसिया मानवाधिकार सम्मेलन का आयोजन किया गया, वह कहाँ किया गया है? तो नई दिल्ली में। ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। और यहाँ पे इम्पोर्टेंट है कि साथियों 9 से 10 फरवरी 2019 के मध्य लौसिया मानवाधिकार सम्मेलन साथियों दो क्या हुआ था? तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का मुख्य जो विषय था वह विषय क्या था? तो राज्य की शक्ति, व्यवस्था और मानव अधिकार, समकालीन चुनौती, ये सभी जो थे इसका मुख्य विषय था। नेक्स्ट है कि हिट रिफ्रेश पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए पुस्तक का लेखक हम बार बार बोल रहे हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा रहा है। सत्य नडेला इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो याद रखेंगे इस बात को। राज्यसभा धन विधेयक को कितने दिनों के लिए लंबित कर सकती है? इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, 14 दिनों के लिए। अब साथियों यहाँ समझिएगा तथ्यों को कि संविधान के अनुच्छेद 109 के अनुसार धन विधेयक राज्यसभा के पूर्ण स्थापित नहीं कर सकता है। ठीक है, इस बात को याद रखेगा। धन विधेयक को लोकसभा में पुनः स्थापित किया जा सकता है। धन विधेयक को लोकसभा द्वारा पारित किए जाने के पश्चात राज्यसभा को उसकी सिफारिश के लिए पारित किया जा सकता है, जिसे राज्यसभा अधिकतम 14 दिनों के साथ क्या करती है, रोक सकती है। ठीक है, और साथियों यह भी आप लोग इंपॉर्टेंट है तो इसको याद रखिएगा। साथियों आज का क्लास आपका यहीं पे ओवर होता है, तो कैसा लगा यह आपका 2019 का bihar daroga का साथियों 2019 का पेपर था, तो आप सबको बताइएगा कि क्लास कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और अपने साथियों को ज़रूर से ज़रूर इसके बारे में बताएंगे। आपका यहाँ पर लगातार bihar daroga के लिए क्लास होने वाला है साथियों, बिहार कांस्टेबल के लिए क्लास होगा, तो बिहार से जुड़े हर एग्जाम के लिए आप इस चैनल से जुड़े रहें। लगातार सब कुछ एक्सप्लेन किया जाएगा। जल्द ही आपका सिलेबस को भी हम बात करेंगे अगर आप सबका फीडबैक अच्छा रहा तो। तो साथियों इसका टेलीग्राम पे आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।